हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल मैं हूँ पृती गुपता और मेरे चैनल पृती की एशन में आज आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा वीडियो पसंद आ ही गया होगा कि आज हम किस विशय पर बात करने वाले हैं दोस्तों अगर आपके भी दात काफी ज़्यादा पिले रहते हैं और आपके मुझसे बद्बू आती है काफी ज़्यादा ब्रश करने के बावजूद भी आपको यह प्रॉब्लम लगातार होती है या फिर आप तम उपयोग करकर देखना ही है फर्स्ट इंग्रेडियंट कॉमान इंग्रेडियंट है कोलगेट जो कि हम सभी डेली शुबबरस करते हैं लेकिन ऐसी क्या प्रॉब्लम है जो सिर्फ कोलगेट करने से भी आपके दातों उसे बद्बू नहीं जा रही और आपके दातों का पील भी डेली शुब्लम हें सेकें क्ते सद्ब्रेड opposition आपके दातों को बीलकुल मोती की तरह चमका देगा आपके दातों के सोडियाम पाइक और उरीटत करेंगे इन तीनों इंग्रेडियंट का पेस्ट जब आपके डाड़ के अंदर लगेगा तो उसमें फसा हुआ कीड़ा भी बाहर निकलाएगा दोस्तों आप एक बार इसे जरूर ट्राइक किजेगा पहले तो आप कोलगेट और इस खाने के सोड़े को दोनों को अच्छे से मिला इस खाने का सोड़ जादाए अच्छे से बार करेगा यह फुलाने का काम करेगा आपके दातों को बिल्गूल मोती की तरह चमकाने का काम करेगा अब बात आती है ठरड इंग्रेडेडेंट की दोस्तों तर्ड इंग्रेडेडेंट आपको लेना है यहां पर नमक जी Seven का नम शोडियम कार्बोनेट और कोलिकेट इन तीनों को पेस्ट मिलकर तयार हो जाएगा तो आपको डेली की तरह आप जैसे ब्रस करते हो शुबह के समय आप इसे बना कर भी रख सकते हो लेकिन ततकाल बनाओ तो जादा अच्छा है शुबह के समय अपना ब्रस लीजिए इस तरीक से 10 मिनट के अंदर अगर कीड़ा होगा आपके दाद के अंदर तो बाहर निकलाएगा यकिन मानिया आप एक बार इससे जरूर प्योग कीजेगा और मैं आपको बता दू कि यह जो मैंने लोशन या पेस्ट बनाया है इस पेस्ट से आप अपने ज्वेलरी वगेर अगर कु मैंने आपको हाथ के ऊपर एपलाए करकर दिखाया है कोल गेट सोडियम का बाइकारबोनेट और नमक जब मिलता है तो आपके दात मोती की तरह चमका देता है दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कीजेगा चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा थेंक्स वाचिंग फ्रेंड मिलते है नेक्स वीडियो में बाइ